नमस्कार, Prabhasakshi न्यूज नेटवर्क और आप सभी का स्वागत है। दिल्ली एनसीआर आज किसानों के प्रदर्शन के चलते भारी ट्रैफिक जाम की समस्या से दिन भर जूझता रहा। सुबह सुबह ऑफिस जाने के लिए निकले लोग रास्ते में ही अटके रहे। इसके अलावा जाम में फंसने के चलते किसी की ट्रेन छूटी तो किसी की फ्लाइट। जाम में फंसे लोग प्रदर्शनकारियों पर गुस्सा निकालते दिखे, मगर एक जगह खड़े रहने के अलावा उनके पास करने के लिए और कोई विकल्प था ही नहीं। हम आपको बता दें कि राष्ट्रीय राजधानी क्षेत्र के नोएडा और ग्रेटर नोएडा के किसानों के व्यापक विरोध प्रदर्शन को देखते हुए दिल्ली और उत्तर प्रदेश सीमा पर सुरक्षा बढ़ा दी गई थी, जिसके बाद वाहनों का भारी जाम लग गया। अधिकारियों ने बताया कि सरिता विहार में कई दोपहिया और चार पहिया वाहन जाम में फंस गए, जिससे सड़कों पर वाहनों की लंबी कतारें लग गईं। इसके अलावा दिल्ली नोएडा राजमार्ग पर भी बड़ी संख्या में वाहन जाम में फंस गए। अधिकारियों ने बताया कि इसके चलते यातायात व्यवस्था में भी कुछ बदलाव किया गया और लोगों को कुछ मार्गों पर यात्रा करने से बचने की सलाह दी गई है। पुलिस के एक वरिष्ठ अधिकारी ने कहा, राष्ट्रीय राजधानी में विभिन्न सीमा प्रवेश बिंदुओं पर भारी सुरक्षा व्यवस्था की गई है। किसी को भी कानून व्यवस्था का उल्लंघन करने की इजाजत नहीं दी जाएगी। एक अन्य पुलिस अधिकारी ने कहा कि कानून व्यवस्था बनाए रखने के लिए अर्धसैनिक बलों के साथ साथ भारी सुरक्षा बल पहले से ही तैनात किया गया है। उन्होंने बताया कि दिल्ली हरियाणा और दिल्ली उत्तर प्रदेश को जोड़ने वाले सीमावर्ती क्षेत्रों पर अवरोधक लगाए गए हैं। यात्रियों से कहा गया है कि वे अपनी यात्रा टाल दें। नोएडा और ग्रेटर नोएडा में किसानों के विरोध प्रदर्शन से पहले गौतम बुद्ध नगर पुलिस ने भी बुधवार और गुरुवार के लिए दंड प्रक्रिया संहिता धारा 144 लागू कर दी है। पुलिस ने यातायात से संबंधित एक दिशा निर्देश भी जारी किया, जिसमें ट्रैक्टरों पर किसानों के आंदोलन के मद्देनजर यात्रियों को दोनों शहरों में कुछ मार्गों पर मार्ग परिवर्तन के प्रति आगाह किया गया। हम आपको बता दें कि नोएडा और ग्रेटर नोएडा में किसान समूह दिसंबर 2023 से स्थानीय विकास प्राधिकरणों द्वारा अधिग्रहित अपनी भूमि के बदले बढ़े हुए मुआवजे और विकसित भूखंडों की मांग को लेकर विरोध प्रदर्शन कर रहे हैं। किसान नेता राकेश टिकैत भी दोपहर में ग्रेटर नोएडा में प्रदर्शनकारियों के समूह में शामिल हुए, जहां उनके संगठन भारतीय किसान यूनियन के सदस्य स्थानीय प्राधिकरण के कार्यालय के बाहर विरोध प्रदर्शन कर रहे हैं। नोएडा में प्रदर्शनकारियों का नेतृत्व भारतीय किसान परिषद कर रही है, जिसके कार्यकर्ताओं ने दिसंबर 2023 से स्थानीय प्राधिकरण के कार्यालय के बाहर शिविर लगा रखा है। किसानों के दिल्ली मार्च की घोषणा के बाद नोएडा पुलिस दिल्ली से जुड़ी विभिन्न सीमाओं पर सख्ती से जांच कर रही है, जिसकी वजह से नोएडा ग्रेटर नोएडा एक्सप्रेसवे और डीएनडी सहित विभिन्न मार्गों पर वाहनों की आवाजाही धीमी हो गई है। हम आपको बता दें कि संसद तक मार्च निकालने की योजना के तहत भारतीय किसान परिषद के नेतृत्व में किसान गुरुवार दोपहर साढ़े बारह बजे नोएडा के महामाया फ्लाईओवर पर एकत्र होने लगे थे। दूसरी ओर किसानों के प्रदर्शन को देखते हुए विपक्ष ने मोदी सरकार पर हमला बोलते हुए कहा है कि वह अन्नदाता के साथ अन्याय कर रही है, इसलिए उन्हें सड़कों पर प्रदर्शन करना पड़ रहा है।
ये जो सुनने में आ रहा है जो पाँच सौ रुपये किलो हुआ है, मेरे हिसाब से ये सामान्य महँगाई नहीं है, इसको तो क्रिएट करा गया है कुछ जमाखोर और ब्लैकमेलर। जब मार्केट में कोई चीज ऐसा लगता है कि इसको आराम से रखा जा सकता है और ये खराब नहीं होगी, तो इकट्ठा कर करके खरीद खरीद के खरीद के इकट्ठा कर लेते हैं और फिर आहिस्ता आहिस्ता महँगा बेचते हैं। तो किसान की तो बेचारे की फसल बहुत सस्ती बिकती है, तो इसके लिए मैं चाहता हूं कि कमेटी सरकार बनाए और जहां से थोक में इकट्ठा ट्रक लेके आ रहे हैं उन पे छापा डाले और उन्हें पकड़े और उनके खिलाफ सख्त कानूनी कार्रवाई करे, जिससे गरीब लोगों को और सामान्य लोगों को भी लहसुन ठीक रेट पे मिल सके। और इसका परमानेंट सॉल्यूशन है कि किसान का तो बहुत सस्ता खरीद लेते हैं ये और इधर बहुत महंगा बेचते हैं, तो किसान को थोड़ा रेट बढ़ा के खरीदें ताकि आगे भी जाके ऐसे जमाखोर बीच में निकल सके और उनको मंदा मिल सके।
देखिए, अप्रैल 2020 में कोविड का कहर पूरी दुनिया पे छाया हुआ था। जो मनुष्यता थी वो बिल्कुल सहमी हुई थी। उस माहौल में सरकार चार किसानी कानून लेके आई। सारे मुल्क के किसान पंजाब की किसानी की अगुवाई में लामबंद होके दिल्ली के बॉर्डरों पे आके बैठ गए। उन्होंने अपनी जान की परवाह नहीं की, 700 लोग शहीद हुए। 2021 में डेढ़ साल बाद सरकार ने माफी मांग के वो कानून वापस लिए। जब वो कानून वापस लिए गए थे तो किसानों से वायदा किया गया था कि एमएसपी के ऊपर, जिसको हिंदी में न्यूनतम समर्थन मूल्य कहते हैं, उसके ऊपर कानून बनेगा। आज दो साल हो गए, एमएसपी के ऊपर ना कोई कानून बना, ना स्वामीनाथन की रिपोर्ट लागू हुई, और इसीलिए 13 फरवरी को देश भर के किसान लामबंद होके फिर दिल्ली की ओर कूच कर रहे हैं। तो मैंने सरकार से ये मांग की है कि अभी डेढ़ दिन बचा है, ये व्हाइट पेपर ब्लैक पेपर के चक्कर में पड़ने की जगह अगर आप एमएसपी के ऊपर कानून लेके आएंगे तो पैंसठ प्रतिशत इस देश की जनता जो आ, किसानी पे निर्भर है आ, उसको एक बहुत बड़ा बड़ी राहत मिलेगी।
अगर आप भी लेना चाहते हैं देश दुनिया की तमाम जानकारी तो आज ही सब्सक्राइब करें हमारे चैनल को। साथ ही नीचे दिए बेल आइकन को जरूर दबाएं ताकि हर अपडेट आप तक पहुंच सके।